हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल quick knowledge में। jharkhand gk के हजार महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज का तीसरा set आज आपके लिए लेकर आए हैं। यह सीरीज जेपीएससी और जेएसएससी के छात्रों के लिए बहुत ही उपयोगी है। अगर आप पहले के दो set नहीं देखे हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं तीसरा set.
Quick knowledge.
Jharkhand राज्य के विधानसभा में अनुसूचित जनजाति यानी एसटी हेतु कुल कितने सीटें आरक्षित हैं? चौवालीस, नौ, अट्ठाईस, एक। इसका सही आंसर होगा सी, अट्ठाईस। झारखंड विधानसभा में अट्ठाईस सीट अनुसूचित जनजाति यानी एसटी के लिए आरक्षित हैं, जबकि नौ सीट अनुसूचित जाति यानी एससी के लिए आरक्षित हैं और एक पर राज्यपाल द्वारा मनोनीत किया जाता है। बाकी चौवालीस सीट ऐसे हैं जिस पर किसी भी वर्ग के लोग चुनाव लड़ सकते हैं। इस प्रकार कुल सीट बिरासी हो गए, यानी झारखंड विधानसभा में कुल सीटों की संख्या बिरासी है। अगला प्रश्न है, झारखंड राज्य में लोकसभा तथा राज्यसभा हेतु क्रमशः कितने सीटें हैं? इसका सही आंसर होगा बी, चौदह और छः। झारखंड में चौदह सीटें लोकसभा की हैं, जबकि छः सीटें राज्यसभा की हैं। इस तरह कुल बीस सांसद झारखंड से चुने जाते हैं। अगला प्रश्न है, झारखंड के किस जिले के सभी विधानसभा क्षेत्र अनुसूचित जनजाति हेतु आरक्षित हैं? A Gumla, B Lohardaga, C Palamu, D A और बी दोनों। तो इसका सही आंसर होगा डी, ए और बी दोनों, यानी गुमला और लोहरदगा झारखंड के दो ऐसे जिले हैं जिसके सभी विधानसभा क्षेत्र अनुसूचित जनजाति के लिए यानी एसटी के लिए आरक्षित हैं। अगला प्रश्न है, झारखंड सरकार में मंत्रियों की कुल संख्या विधानसभा सदस्यों के कुल संख्या का अधिकतम कितना प्रतिशत हो सकता है? इसका सही आंसर होगा बी, पंद्रह प्रतिशत। झारखंड विधानसभा के सदस्यों की कुल संख्या बिरासी है और अगर बिरासी का पंद्रह परसेंट देखें तो राउंड फिगर में बारह आता है, यानी कि झारखंड में मुख्यमंत्री सहित मंत्रियों की कुल संख्या बारह से अधिक नहीं हो सकती है। अगला प्रश्न है, झारखंड में सर्वाधिक बार मुख्यमंत्री के पद पर आसीन रह चुके हैं? A Shibu Soren, B Arjun Munda, C Hemant Soren, D A और बी दोनों। तो इसका सही आंसर होगा डी, ए और बी दोनों। शिबू सोरेन और अर्जुन मुंडा सर्वाधिक तीन तीन बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं। अगला प्रश्न है, झारखंड में सर्वाधिक बार विधानसभा अध्यक्ष यानी स्पीकर रह चुके हैं। इसका सही आंसर होगा सी इंदर सिंह नामधारी। इंदर सिंह नामधारी सर्वाधिक तीन बार स्पीकर बन चुके हैं और ये झारखंड के पहले स्पीकर भी हैं, जबकि वर्तमान स्पीकर रविंद्रनाथ महतो हैं। अगला प्रश्न है 2019 में संपन्न झारखंड विधानसभा चुनाव में हेमंत सोरेन किस विधानसभा सीट से जीते हैं? ए बरहेट, बी दुमका, सी उपरोक्त दोनों, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा सी उपरोक्त दोनों। हेमंत सोरेन बरहेट और दुमका दोनों सीट से जीते थे, बाद में दुमका सीट छोड़ दिए और वर्तमान में बरहेट सीट से विधायक हैं। अगला प्रश्न है, झारखंड विधानसभा के वर्तमान अध्यक्ष किस विधानसभा क्षेत्र से विधायक हैं? इसका सही आंसर होगा डी नाला। वर्तमान विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो नाला विधानसभा क्षेत्र से विधायक हैं। अगला प्रश्न है, किसी एक टर्म में यानी एक कार्यकाल में सर्वाधिक समय तक मुख्यमंत्री रहे हैं? इसका सही आंसर होगा बी रघुवर दास। रघुवर दास झारखंड के एकमात्र मुख्यमंत्री हैं जो अपने पाँच साल के कार्यकाल को पूरा किए हैं। ये 2014 से 2019 तक मुख्यमंत्री रहे हैं। अगला प्रश्न है, किसी एक टर्म में न्यूनतम समय तक मुख्यमंत्री रहे हैं? इसका सही आंसर होगा सी शिबू सोरेन। शिबू सोरेन जब 2005 में मुख्यमंत्री बने थे तब इनकी सरकार मात्र 10 दिन 2 मार्च से लेकर 12 मार्च तक ही चल पाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड के एकमात्र निर्दलीय मुख्यमंत्री का नाम क्या है? इसका सही आंसर होगा डी मधु कोड़ा। नेक्स्ट प्रश्न है, झारखंड में अभी तक कितने व्यक्ति मुख्यमंत्री पद पर आसीन हुए हैं? इसका सही आंसर होगा बी छः। झारखंड में अब तक छह व्यक्ति मुख्यमंत्री बन चुके हैं। इनके नाम हैं बाबूलाल मरांडी, अर्जुन मुंडा, शिबू सोरेन, मधु कोड़ा, रघुवर दास और हेमंत सोरेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड सरकार के वर्तमान मंत्रिमंडल में एकमात्र महिला मंत्री कौन है? इसका सही आंसर होगा सी जोबा मांझी। महिला एवं बाल विकास मंत्री जोबा मांझी झारखंड के वर्तमान मंत्रिमंडल में एकमात्र महिला मंत्री है। ये झारखंड की प्रथम महिला मंत्री भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2019 के झारखंड विधानसभा चुनाव में कितने प्रत्याशियों ने निर्दलीय चुनाव जीता है? इसका सही आंसर होगा सी दो। केवल दो प्रत्याशी ऐसे हैं जो निर्दलीय चुनाव जीते थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड उच्च न्यायालय की प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश के पद पर आसीन रही हैं। इसका सही आंसर होगा ए, ज्ञान सुधा मिश्र। न्यायमूर्ति ज्ञान सुधा मिश्र झारखंड हाईकोर्ट की प्रथम महिला चीफ जस्टिस हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में जिला न्यायाधीश तथा मुंसिफ स्तर के पदाधिकारियों को प्रशिक्षण प्रदान करने हेतु झारखंड जुडिशियल अकादमी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? इसका सही आंसर होगा बी 2002। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड लोक सेवा आयोग यानी झारखंड पब्लिक सर्विस कमीशन की स्थापना किस वर्ष की गई थी? इसका सही आंसर होगा सी 2002। 2002 में जेपीएससी की स्थापना हुई थी और जेपीएससी के अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2019 के झारखंड विधानसभा चुनाव में सबसे अधिक उम्र के निर्वाचित विधायक कौन है? इसका सही आंसर होगा सी रामेश्वर उरांव। वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव सबसे अधिक उम्र के विधायक हैं, जबकि बड़का गांव के विधायक अंबा प्रसाद सबसे कम उम्र की विधायक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड में किस किस्म का कोयला पाया जाता है? A bituminous, B anthracite, C lignite, D A और बी दोनों। तो इसका सही आंसर होगा डी ए और बी दोनों। कोयले के चार किस्म पाए जाते हैं, पीट, लिग्नाइट, बिटुमिनस और एंथ्रासाइट। तो झारखंड में एंथ्रासाइट और बिटुमिनस किस्म की कोयले पाए जाते हैं और सबसे अच्छे किस्म का कोयला एंथ्रासाइट होता है, जबकि सबसे खराब किस्म का कोयला पीट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्पादन की दृष्टि से झारखंड का सबसे बड़ा कोयला खान कौन सा है? इसका सही आंसर होगा सी झरिया। झरिया सबसे बड़ा कोयला खान है उत्पादन की दृष्टि से, लेकिन क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा कोयला खान कर्णपुरा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिलैया नामक स्थान किस खनिज के निक्षेप हेतु प्रसिद्ध है? इसका सही आंसर होगा डी अबरक। तिलैया कोडरमा जिले में स्थित है और ये अबरक के लिए प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है, किस खनिज को काला सीसा भी कहा जाता है जो झारखंड में बृहद पैमाने पर पाया जाता है? इसका सही आंसर होगा डी ग्रेफाइट। ग्रेफाइट को काला सीसा भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेमंत सोरेन का मुख्यमंत्री के रूप में पहले कार्यकाल का अवधि था। इसका सही आंसर होगा सी 13 जुलाई 2013 से 28 दिसंबर 2014 तक। वर्तमान मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन दूसरी बार मुख्यमंत्री बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में भारतीय टीम ने जीता है। ए आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप, बी आईसीसी एक दिवसीय विश्व cup, C ICC champions trophy, D इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर होगा डी इनमें से सभी। धोनी की कप्तानी में भारतीय टीम ने 2007 में टी ट्वेंटी विश्व कप, 2011 में एक दिवसीय विश्व कप और 2013 में चैंपियंस ट्रॉफी जीता है।
आईसीसी के तीनों टूर्नामेंट जीतने वाले धोनी विश्व के पहले कप्तान भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड का राजकीय फूल कौन सा है? इसका सही आंसर होगा सी, पलाश। पलाश झारखंड का राजकीय फूल है, जबकि कमल भारत का राष्ट्रीय फूल है। अगला प्रश्न है, झारखंड पंचायती राज अधिनियम कब अस्तित्व में आया था? इसका सही आंसर होगा बी, 2001। झारखंड में पंचायती राज अधिनियम 2001 में बना था और इस अधिनियम के तहत झारखंड में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था अपनाई गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड का एकमात्र सैनिक जिसे मरणोपरांत परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया था। इसका सही आंसर होगा सी, अल्बर्ट एक्का। अल्बर्ट एक्का 1971 के भारत पाक युद्ध में शहीद हो गए थे और इन्हें मरणोपरांत परमवीर चक्र से सम्मानित किया गया था। परमवीर चक्र वीरता के क्षेत्र में दिया जाने वाला देश का सर्वोच्च पुरस्कार है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर अवश्य करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching quick knowledge.